उत्तर पदेश में कल ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होने जा रही है लेकिन उसके पहले भाचपा और सर्पा में ट्विट के मातेम से जुमानी जंग शुरू हो गई है पूर मुख्य मंतुरी अखलेश आदम ने ट्विट करके कहा कि बसों का 24% किराया बढ़ाखर भाचपा सरकार इन्वेस्टर समिट का खर्चा वसूल रही है और प्रदेश विकास करेगा जब सपा के सरकार थी तो जनता की गाड़ी कमाई के पैसों से सैफ़ई महोत्सव कराया करती थी जबके भाचपा इन्वेस्टर समिट करा रही है तो वही कॉंग्रिस प्रबक्ता अंचु अवस्ती ने कहा है कि भाचपा सरकार की नियत इमानदार नहीं है इसलिए सिर्फ प्रचार का प्रूफ दिल्दा इन्वेस्टर समिट के नाम पर फैलाया जा रहा है देखे समाजवाती पार्टी इन्वेस्टर समिट का स्वागत करती है लखनों में इन्वेस्टर समिट हो रहा है हम उसका खेरमदम करते हमारी तो सरकार से मांग है कि पिछले पाच साल के रिकार्ड की तुलना में जो समाजवादी शासन काल रहा पाच वर्ष का उसमें जो विकास हुआ सरकार को तो महमानों के सामने वो विकास का माडल लगना चाहिए अज आफशक बयान बाजी में नंदी जी ना करें ये प्रदेश के विकास की बात है आज माननी एकलेश जी को उत्तर प्रदेश की जनता की बहुत याद आ रही है उत्तर प्रदेश में जब वो सरकार में थे तो जनता का उन्होंने कुछ हिसाब नहीं किया चार बार सरकारों में रहे माननी मुलाइम सिंग आदोजी इसे लेकर और अकलेश जी तक लेकिन जनता का गाड़ ही कमाई सैफ़ाई में महोस्तो करके लुटाते रहे सैफ़ाई में सो करोड से उपर का सरकारी बजट जो जनता के पैसों से था वहाँ पर नित्य होता रहा, नित्य अंगनाय नित्य करती रही इंवेस्टर्स मीट सिर्फ लोगों के साथ भद्धा मजाग जनता के पैसे को पानी की तरीके से बहाय जा रहा है इससे पहले भी इंवेस्टर्स मीट हुई हम मांग करते हैं प्रदेश के नौजवान आम आप भी मांग करता है कि सरकार बताये इससे पहले जो इंवेस्टर्स मीट हुई थी उसमें कितना इंवेस्टमेंट आया कितने लोगों को रोजगार भी उसमर तो सरकार बोलती नहीं सिर्फ और सिर्फ जन्ता के पैसे को लुटाये जा रहा है